ओम शांति। अव्यक्त बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली। पंद्रह नौ दो हज़ार चौबीस, रिवाइज डेट इकतीस बारह दो हज़ार एक। नए वर्ष में सफलता भव के वरदान द्वारा बाप और स्वयं की प्रत्यक्षता को समीप लाओ। ओम शांति। आज नव युग का रास्ता अपने मास्टर नव युग रचता बच्चों से नव वर्ष मनाने के लिए आए हैं। नव वर्ष मनाना यह तो विश्व में सभी मनाते हैं, लेकिन आप सभी नव युग मना रहे हो। नए युग की खुशी हर बच्चे के अंदर है। आप सबका नव युग पूरा ही संगम युग मनाने का है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, आपके नए युग में प्रगति भी नई बन जाएगी, आत्मा भी नए वस्त्र शरीर धारण करेगी। हर वस्तु नई अर्थात सतो प्रधान गोल्डन एज वाली होगी। आपके मन में बुद्धि में नया युग ही याद आ रहा है, न युग याद है ना। दूसरी पॉइंट, वैसे स्वभाव शब्द का अर्थ ही है स्व आत्मा का भाव अर्थात शुभ भावना। कोई आपको कुछ भी दे लेकिन आप सबको शुभ भावना दो। तीसरी पॉइंट, बाप दादा के अति प्यारे अति मीठे बच्चों को बाप दादा यही इशारा देते हैं कि अभी अपने इस ब्राह्मण जीवन में अमृत वेले से लेकर रात तक बचत का खाता बढ़ाओ, जमा का खाता बढ़ाओ। चौथी पॉइंट, चौथी पॉइंट, सबसे बड़ा खजाना ब्राह्मण जीवन की श्रेष्ठता का आधार है। संकल्प का खजाना, समय का खजाना, शक्तियों का खजाना, ज्ञान का खजाना, बाकी स्थूल धन का खजाना तो कॉमन है। पांचवी पॉइंट, अनुभूति ज़्यादा चाहती है। अनुभूति का आधार है खजानों का जमा खाता। अभी सारे दिन में बीच बीच में यह अपना चार्ट चेक करो, सर्व खजाने जमा कितने किया, पोता मेल निकालो। संकल्प चलते हैं, संकल्प की फास्ट गति है ना, तो कितने व्यर्थ, कितने सफल हुए, कितने सामर्थ्य रहे, कितने साधारण रहे, चेक करने की मशीन तो आपके पास है ना। पांचवी पॉइंट, बा सॉरी, छठवीं पॉइंट। बाप दादा ने पहले भी सुनाया कि बाप दादा के पास प्रकृति भी आती है कहने के लिए कि मैं एवर रेडी हूँ। समय भी ब्राह्मणों को बार बार देखता रहता है कि ब्राह्मण तैयार हैं। सातवीं पॉइंट, आप सबका मन भी कहे वाह, और जिसके भी संबंध संपर्क में आते हो, चाहे ब्राह्मणों के चाहे सेवा करने वालों के, वाह वाह शब्द निकले। आठवीं पॉइंट, चेहरे पर रूहानियत हो, मुख में मधुरता हो और मन बुद्धि में सदा शुभ भावना, रहम दिल की भावना, दातापन की भावना हो, हर कदम में फॉलो फादर हो। नौवीं पॉइंट, अपना अकाउंट रखना है और बाप दादा के पास भेजना है। बाप दादा राइट करेगा या जो होगा वह परसेंटेज देंगे। दसवीं पॉइंट, कोई ने तो बहुत अच्छे उमंग उत्साह से परिवर्तन भी लिखा है, उमंग भी लिखा, लेकिन कोई कोई ने थोड़ा सा अपना अलबेलापन दिखाया है। अलबेलापन बाप दादा को अच्छा नहीं लगता। और दूसरा, दिल शिकस्त होना नहीं, कुछ भी हो जाए दिल बड़ी रखो। तो दिल शिकस्त नहीं बनना, अलबेला नहीं बनना, उमंग उत्साह में सदा उड़ते रहना। अच्छा, आज बाप दादा ने वरदान दिया, सेवा के उमंग उत्साह द्वारा सेफ्टी का साधन अनुभव करने वाले मायाजीत भव। स्पष्टीकरण, जो बच्चे स्थूल काम के साथ साथ रूहानी सेवा के लिए भागते हैं, एवर रेडी रहते हैं, तो यह सेवा का उमंग उत्साह भी सेफ्टी का साधन बन जाता है। जो सेवा में लगे रहते हैं वह माया से बचे रहते हैं। माया भी देखती है कि इन्हों को फुर्सत नहीं, तो वो भी वापस चली जाती है। जिन बच्चों का बाप और सेवा से प्यार है उन्हें एक्स्ट्रा हिम्मत ही मिल मदद मिलती रहती है, जिससे सहज ही माया जीत बन जाते हैं। स्लोगन आज बाबा ने दिया, ज्ञान और योग को अपने जीवन की नेचर बना लो तो पुरानी नेचर बदल जाएगी। ओम शांति। आज मास का तीसरा रविवार है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। सभी भाई बहनें संगठित रूप में साढ़े छः से साढ़े सात बजे तक संतुष्टता की किरणें फैलाएं, संतुष्ट रहने की शक्ति दें, मनसा सेवा करें। ओम शांति।